दोस्तों, भारत ने एक ऐसी मेगा प्लानिंग शुरू कर दी है जो अगर समय पर पूरी हो गई तो चाइना चाहकर भी इंडियन ओशियन रीजन में आने से पहले सौ बार सोचेगा। दरअसल पिछले दो हफ्तों से भारत के अंदर एयरक्राफ्ट कैरियर को लेकर खूब दबाकर डिबेट चल रहा है। ये डिबेट जब ज्यादा शुरू हुआ था जब हमारे नेवी चीफ की तरफ से बोला गया था कि हम अपने आईएनएस विशाल को जल्द से जल्द अपनी सेना में शामिल करना चाहते हैं। इसी बात को लेकर चाइना बुरी तरीके से बौखला गया था और चाइना की तरफ से उस समय बोला गया था कि जो इस समय भारत के पास आईएनएस विक्रांत है वो चाहकर भी हमारे फूजियान एयरक्राफ्ट कैरियर का मुकाबला नहीं कर पाएगा, क्योंकि हमने अपने फूजियान एयरक्राफ्ट कैरियर में भारत से ज्यादा बेहतर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया है। और अब बताया ये जा रहा है कि हमारी नौसेना तीन एयरक्राफ्ट कैरियर की जगह पर चार एयरक्राफ्ट कैरियर को अपनी सेना में शामिल करना चाहती है, क्योंकि चाइना लगातार इस कोशिश में लगा हुआ है कि इंडियन ओशियन रीजन में 20 अलग-अलग जगहों पर अपने सैन्य बेस को बनाया जाए। और उम्मीद इस बात की भी की जा रही है कि 2040 तक चाइना अपने इन सभी एयरबेस को बनाकर तैयार कर लेगा। और इसी बात को देखते हुए हमको ईस्टर्न और वेस्टर्न फ्रंट में दो एयरक्राफ्ट कैरियर की जरूरत पड़ने वाली है और एक एयरक्राफ्ट कैरियर की जरूरत हमको इंडियन ओशियन रीजन में पड़ने वाली है और बैकअप के लिए हमको चौथे एयरक्राफ्ट कैरियर की जरूरत पड़ने वाली है, क्योंकि अगर हम दो एयरक्राफ्ट कैरियर को ईस्टर्न और वेस्टर्न फ्रंट पर तैनात कर देंगे और एक एयरक्राफ्ट कैरियर को हम इंडियन ओशियन रीजन में तैनात कर देंगे, उस कंडीशन में एक एयरक्राफ्ट कैरियर खराब भी तो हो सकता है। इसीलिए ही चौथे एयरक्राफ्ट कैरियर को सेना में शामिल करने के लिए विचार किया जा रहा है। इस समय हमारी नौसेना के पास दो एयरक्राफ्ट कैरियर मौजूद हैं और तीसरे एयरक्राफ्ट कैरियर को बनाने की तैयारी हो रही है। और हमारा जो तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर होगा जिसका नाम आईएनएस विशाल होगा, ये हमको 2031 या फिर 2032 में मिल जाएगा। और हमारे लिए चौथा एयरक्राफ्ट कैरियर बनाना इसलिए ज्यादा जरूरी हो जाता है क्योंकि जो हमारे पास आईएनएस विक्रमादित्य है, हमने इसको 2012 में सेना में शामिल किया था। उस समय इस एयरक्राफ्ट कैरियर की जो सर्विस लाइफ थी वो केवल 25 साल ही बची हुई थी, जिसका मतलब यह है कि ये एयरक्राफ्ट कैरियर हमारा 2037 तक रिटायर्ड हो जाएगा। ज्यादा से ज्यादा हमारा ये एयरक्राफ्ट कैरियर 2040 तक ही चल पाएगा। और अगर हम अभी से ही दो एयरक्राफ्ट कैरियर को बनाना शुरू कर देते हैं तो हमको 2040 तक चौथा एयरक्राफ्ट कैरियर भी मिल जाएगा, क्योंकि 2040 के आसपास चाइना के पास 5 से 6 एयरक्राफ्ट कैरियर होने वाले हैं। और अगर हमको चाइना के साथ पावर बैलेंस करना है तो हमको अभी से ही दो-दो एयरक्राफ्ट कैरियर पर काम करना होगा, नहीं तो 2040 में भी हमारे पास केवल आईएनएस विक्रांत और आईएनएस विशाल ही रह जाएंगे, क्योंकि 2040 में हमारा विक्रमादित्य रिटायर्ड हो जाएगा।
जो हमारा तीसरा स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर होने वाला है, इसके अंदर हम इमल्स टेक्नोलॉजी यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एयरक्राफ्ट लॉन्च सिस्टम का इस्तेमाल करेंगे। इस टेक्नोलॉजी में फाइटर जेट को एक गुलेल की मदद से लॉन्च किया जाता है और इमल्स टेक्नोलॉजी के साथ जो भी एयरक्राफ्ट कैरियर बनाया जाता है वो सामने से बिल्कुल फ्लैट होता है। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि हमको indigenous aircraft carrier number third पर अभी से काम शुरू करना चाहिए, हाँ या फिर ना। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.